हेलो एवरीवन वेलकम टो सिंपली लजीज आद में शेयर करने वाली हूं आपके साथ ब्लाक चना करी की रेसिपी जो की बहुत ही ज़दे टेस्टी होता है और साथ ही हेल्दी भी होता है और आप इस चने को अगर से बनाएंगे तो यह बहुत ज़दे टेस्टी बनेगा तो लिए शलीं ट्राइड है और इसके पाल हमने इक बड़ी लाई की ए और यह एक चोटा पीस हमने जाविट ची का हलिया है और यहां पर हमने लिया एक सिने मेनिस्टिक होतीन कट्री वो पार्ट हमने लिए हैं इस स्ताफ ओल के और ये सपयद हमने लिए लिए और अद्रक की कुछ टुकड़े हमने लिए हैं और अब हम इने भिगो कर रख देंगे लगभग 15 मिनट थोड़ी सी गुल गुले पानी में हमने इसे भिगो दिया है 15 मिनट के लिए भीग जाएगा उसके बाद हम इसका पेस्ट तयार कर लेंगे भिगोने से मसाली पिसने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लेते हैं और इसके बाद इसमेट कर देंगे जीरा और देखें हमने इसका पेस्ट तयार कर लिया है और यह कितना अच्छा पेस्ट बनकर तयार हुआ है तो मसाले हमेशा भिगो कर पीसे उसके बाद हमने एक पैन में थोड़ा सा तेल डाला है लगो APP टांगोत एक चंमच और नहीं यह 4 नहीं यह मिर्च नाली है जिनन अधी आपिसे फार लिया है ठूड़ा साथ कट लगा जाने 20 और और इसके बाद इसे fry कर लेंगे मिर्ची को हमें अच्छे से fry करना है लगब क्रिस्पी करना है गैस की फ्लेम को लो रखें अब देखें बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो चुकी है अब इसे एक बोल में निकाल लेंगे हम अब हम इसमें अट कर देंगे एक छोटा चमच हमने यहां पर चाट मसाला एक किया है अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा सा आप लेमन जूस अट किया है अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी हम चने के साथ सेर्व करने के लिए रखेंगे तो सब फिर हमने कठाई में तेल डाला उसमें एक तेज़ पत्ता और एक मीडियम साइज का हमने प्यास डाला हुआ है और हमें इसे अच्छे से सौटे करना है अच्छे से प्यास प्यास को हमें अच्छा गओल्डें ब्राउन कर लेना है इसी तरह से प्यास को हमें अच्छे स्पिल्गुल लो फ्लैम पर गोल्डें ब्राउन करना है आप हम इसमें प्रिपेड मसालाutetर कर देंगे जो भी हमने अबी बनाया थह horse को भी हमें अच्छे से भूलना है और यहां पर हमने आट कर दिए मीडियम साइज का टमाडर और एक छोड़ा चमर हल्दी पाउडर दो छोटे चमर धनिया पाउडर और यहमने आट किया चौटा चमर काश्मीरी रेड चिली पाउडर इसे कलर बहुत अच्छा हात है और नमक आप अपन करना है मिक्स करके हमें इसे अच्छे से भूनना है बिल्कुल जब तक कि इसमें से तेल अलगना हो जाए तब तक कि हमें से भूनना है थोड़ा सा पानी हमने एड़ किया था मसाले में पानी आड़ करने के बाद में हम इसे अच्छे से भून लेंगे यहां झाल हुआ दो है अभी अच्छे से और बुन चुका है अब वायल हमें ऐसमेंड कर देंगे बॉइल के पक्राघ्ट नजाने के बीडिन कब fattu चैने को हमने एक सीद्ěल आने के बाद 15 मिनिंट तक बॉइल किया था और इसमें हमें थोड़ा से नमक और पनी AID किया था और इस पानी के साथ ही हम इस चनी को चमें कर देंगे कंब कि छणी का पानी बहुत ही सदा마 हल्दी होता है इसलिए उसे बिल्कुल या मस्का तुक्ष हरे और इसे मिक्स करेंomena यहां पर यह मैश किया हुआ चैना डालेंगे थोड़ा सा चैना निकाल के हमने इसे अच्छे से मैश कर दिया था और इसमें आट कर देंगे थोड़ा सा पानी ये गरम पानी का इस्तमाल मैंने इसमें किया है ठंडे पानी का यूज ना करें गरम पानी का ही यूज करें अब देखें ग अच्छी आरें सॉर्थ बिर्ब्रिकुल त्यार है एक इसमें और भी चावल के साथ में सर्फ करेंगे आप जीरा रास के साथ में सर्फ करनेंगे तो आप सकते हैं कि इसमेर तका द्रृब करोड़े like share and subscribe